प्यारे विद्यार्थियों, आज हम अलंकार लक्षण व भेद इस विषय पर बात करेंगे। अलंकार हिंदी साहित्य के विद्यार्थियों के लिए कोई नया शब्द नहीं है। आपने बारहवीं में भी अलंकार पढ़े होंगे और जैसा कि आपको विदित ही होगा, अलंकार का जो अर्थ होता है वो होता है आभूषण, गहना। और आभूषण और गहना सुंदरता को बढ़ाने के लिए, सुंदरता में अभिवृद्धि करने के लिए पहना जाता है। इसका अर्थ ये हुआ कि काव्य में यदि अलंकार का प्रयोग किया जाता है तो वह काव्य की सुंदरता को और अधिक बढ़ा देता है। तो अलंकार का शाब्दिक अर्थ सीधा सीधा आभूषण है और आभूषण सुंदरता को बढ़ाता है तो स्वाभाविक है कि अलंकार यदि काव्य में प्रयुक्त किए जाएँगे तो निश्चित ही वो काव्य को सुंदर बनाएँगे। परिभाषा की यदि हम बात करें तो सभी कवियों ने, पुराने विद्वानों ने संस्कृत में और हिंदी के अन्य विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से परिभाषाएँ इसकी दी हैं और वो एक ही बात कहते हैं। जैसे आचार्य भामह कहते हैं, वक्राभिधेय शब्दोक्ति रिष्टा वाचाल अलंकृति अर्थात शब्द और अर्थ की विचित्रता ही अलंकार है। इसी प्रकार रुद्रट ने कहा कि अभिधान प्रकार विशेषा एवं चालंकारा, अर्थात कथन के विशिष्ट जो प्रकार हैं, कहने के जो अलग अलग अंदाज हैं, वही अलंकार है।
इसी प्रकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वर्णन करने की चमत्कारपूर्ण शैलियों को अलंकार की संज्ञा दी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं कि वर्णन करने का जो चमत्कार है, आप वर्णन किस ढंग से, किस चमत्कारिक अंदाज में कर सकते हो, आपके पास बात को रखने की क्या क्या शैली हो सकती है, वो अलंकार है। एक ही शिक्षक के द्वारा यदि हम बात कोई पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो हम उसे एक ही प्रकार से समझते हैं। अब तथ्य एक ही है, लेकिन दूसरा शिक्षक या फिर तीसरा शिक्षक उसको जब पढ़ाता है और तीनों शिक्षकों के पढ़ाने के अंदाज को जब आप उसका एक तरह से जब आप विश्लेषण करते हो तो आप निर्धारित करते हो कि फला शिक्षक ने बात को बहुत अच्छे ढंग से रखा, उसने बहुत अच्छे अंदाज में बात कही। इसका अर्थ यही है कि उसकी शैली में कहीं न कहीं कोई विशेषता थी जिससे हम बात को अच्छे ढंग से समझ पाए। और आचार्य शुक्ल भी यही कहना चाह रहे हैं कि वर्णन करने की जो चमत्कारपूर्ण शैली है उसका नाम अलंकार है। तो अब इन सबको मिला के और हम अलंकार को परिभाषित करते हैं। तो क्या होता है अलंकार? कि काव्य को सुशोभित करने वाला, यानी काव्य की सुंदरता बढ़ाने वाले उन विधानों को अलंकार कहते हैं जिनके द्वारा काव्य में आकर्षण या आकर्षक चमत्कार आ जाता है। पूरी परिभाषा हो गई कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले वे विधान अलंकार कहलाते हैं जिनके द्वारा काव्य आकर्षक और चमत्कारिक बन जाता है। अब यहाँ अलंकार के हम लक्षण की बात करते हैं। तो अलंकार के क्या-क्या लक्षण होते हैं? पहला तो स्पष्ट है कि अलंकार की विद्यमानता से काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है। वे काव्य को सौंदर्य प्रदान करने वाला तत्व है। अलंकार है तो काव्य की सुंदरता है। फिर दो नंबर या दूसरी बात, काव्य को वे अधिक प्रभावी बना देते हैं। सुंदर है इसलिए प्रभावी है। काव्य को हमने सुना और हम उसके, उससे हम प्रभावित नहीं हुए, इसका मतलब उसके अंदर चमत्कार नहीं है। काव्य हमने सुना और हमारा जो ध्यान है वो सारा का सारा उसी काव्य पर लग गया, तो इसका मतलब उसमें चमत्कार है जिसने आपको बांध दिया। तो काव्य को सौंदर्य प्रदान करने वाला नंबर एक, और नंबर दो पर काव्य को प्रभावित, यानी प्रभावित का मतलब प्रभावशाली, एकदम इफेक्टिव जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। आपके ऊपर उसने पूरा प्रभाव डाला, आपके ऊपर उसने पूरा इफेक्ट किया, उसका जो विचार है, जो भाव है, वो आप तक बहुत अच्छे ढंग से पहुंचा, आप उससे प्रभावित हुए, इसका मतलब उसके अंदर चमत्कार है, और वो चमत्कार संभव किससे होगा? अलंकार से। फिर अगली विशेषता या अगला लक्षण, और अलंकार क्या करता है? जिस कथन में या जिस वाक्य में अलंकार होता है वो कथन विशिष्ट बन जाता है, सामान्य नहीं रहता, वो वो विशिष्ट बन जाता है। तो विशिष्ट बनाने में या विश, कथन को या काव्य को विशेष बनाने में ये सहायक होते हैं, मदद करते हैं। इनके प्रयोग से काव्य रुचिकर बन जाता है, उसके अंदर सुंदरता आ जाती है, चारुता आ जाती है। और लक्षण, ये एक शब्द आता है उक्ति वैचित्र्य, यानी उक्ति में जो कथन है, जो काव्य है, उसमें विचित्रता का विधान करते हैं। बात आप तक पहुंचानी है एक विचित्र अंदाज में, एक विशेष अंदाज में, ये काम अलंकार करते हैं।
अगला लक्षण कि अलंकार जहाँ एक और शब्द की शक्ति को सामर्थ्य बनाता है, उसमें सामर्थ्य प्रदान करता है, वहीं दूसरी ओर उसका जो अर्थ है, उस अर्थ को दुगुना करके, एक तो सामान्य रूप से बात कही, एक उसको अलंकार ने, अलंकार के आने से उसका जो प्रभाव है वो प्रभाव दुगुना हो गया। और प्रभाव से ही हम, जब हमारे ऊपर काव्य प्रभाव डालेगा तभी काव्य की सार्थकता है। कवि आपको समझाना चाह रहे हैं, लेकिन आपके ऊपर उस कविता का या उस काव्य का कोई प्रभाव ही नहीं आ रहा, इसका मतलब कवि का प्रयास निरर्थक चला गया। लेकिन यदि उसका प्रभाव आ गया तो काव्य की जो कविता रचने का जो उद्देश्य था वो सफल हुआ। तो प्रभाव को दुगुना करने का काम करता है अलंकार। इसके बाद अलंकार के भेद, अलंकार किस तरह के होते हैं? तो काव्य के जो अलंकार हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, एक तो शब्दालंकार और दूसरा अर्थालंकार। शब्द शब्द से स्पष्ट है, शब्दालंकार यानी शब्द के अंदर सुंदरता, शब्द के अंदर ही वो प्रभाव है। तो शब्दालंकार क्या हुआ कि जहां कथन का चमत्कार उसमें प्रयुक्त शब्दों पर निर्भर करता है। भाई जहां अलंकार का प्रयोग है वहां चमत्कार है, अलंकार तो अपना चमत्कार दिखाएगा। तो चमत्कार यहाँ कहाँ हो रहा है? शब्द में है, शब्द विशेष में है। अब जो शब्द चमत्कारिक है उस शब्द को आप हटा दो। ये हम जानते हैं हिंदी में कि एक शब्द के कई पर्यायवाची होते हैं। अब एक ऐसा शब्द प्रयुक्त किया जिससे चमत्कार हो रहा है, जिससे अलंकार हो रहा है, सुंदरता बढ़ रही है, हमारा ध्यान वो बढ़ाने वाला शब्द है, हमारा ध्यान खींचने वाला शब्द है, उस शब्द को आप वहाँ से हटा दीजिए और उसकी जगह वही अर्थ देने वाला कोई दूसरा शब्द वहाँ डाल दीजिए। आप देखेंगे कि शब्द के साथ ही जो चमत्कार था, जो उसका प्रभाव था, वो जाता रहा। तो जहाँ शब्द अपना चमत्कार दिखा रहा है वो हो गया शब्दालंकार। इसमें श्लेष है, यमक है, अनुप्रास है, ये शब्दालंकार होते हैं। अर्थालंकार क्या हुए? शब्द से स्पष्ट है कि हम पहले पढ़ेंगे, सुनेंगे, उसके बाद उसका अर्थ लगाते हैं कि क्या कहा गया है काव्य में। तो शब्द हमें सामान्य लगे, लेकिन उनका अर्थ बड़ा विशिष्ट है, तो वो हो गया अर्थालंकार। अलग अर्थालंकार क्या हुए? अर्थ सौंदर्य को बढ़ाने वाले, अर्थ की सुंदरता बढ़ाने वाले। ये अलंकार शब्द विशेष पर निर्भर न होकर अर्थ पर निर्भर होते हैं। शब्दालंकार में शब्द विशेष पर निर्भरता थी, वो यहाँ नहीं होती, यहाँ अर्थ पर निर्भरता है। इसका अर्थ ये है कि वो जो उक्ति है, वो जो कथन है, वो जो वाक्य है, उसमें जो शब्द है, उस शब्द के स्थान पर, जैसा हमने ऊपर शब्दालंकार में शब्द को मान लो एक शब्द को हटाया और दूसरा शब्द उसकी जगह रिप्लेस कर दिया, प्रतिस्थापना कर दी शब्द की, तो हमने देखा कि चमत्कार जाता रहा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ अर्थ के द्वारा चमत्कार है। तो यहाँ शब्द हम एक दूसरे के द्वारा यदि हम बदल भी देते हैं तो यहाँ अर्थ पर निर्भर है सारी बात। तो उसके अंदर जो चमत्कार है, उसके अंदर जो सुंदरता है, वो बनी रहेगी। तो काव्य में अर्थ की प्रधानता होने के कारण अर्थालंकार बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और इसमें उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा बहुत लंबी श्रृंखला है, ये सब अर्थालंकार कहलाते हैं। तो आज हमने समझा कि अलंकार क्या होते हैं, उनमें कौन-कौन से लक्षण होते हैं और अलंकार के क्या-क्या भेद होते हैं। अब आपके इस वर्ष जो पाठ्यक्रम में निर्धारित जो प्रमुख शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार हैं जो आपके पाठ्यक्रम में हैं, हम यहाँ क्योंकि पाठ्यक्रम को लेकर चल रहे हैं इसलिए हम केवल उनकी बात करेंगे जो आपके लिए परीक्षा उपयोगी होंगे। तो अगला जो व्याख्यान होगा वो उन्हीं शब्दालंकारों पर आधारित होगा। धन्यवाद।